हम्म ओके, चलिए फिर अब <laughs> मार्केट्स पर आते हैं। अच्छा, हमने बेसिक एक जो ग्लोबल सेटअप था वो डिस्कस किया था, लेकिन आज मार्केट में होगा क्या और इवेंचुअली अल्टीमेटली आपको क्या करना है, सारी बात आती है ये कि आपको करना क्या है इस मार्केट में, क्योंकि अब सब कुछ दिख रहा है आपको स्क्रीन पर कि मार्केट्स ख़राब है, लेकिन एक चीज़ को ध्यान रखिए कि ये ग्लोबल मार्केट्स मतलब यूएस मार्केट्स ख़राब हैं और ये शायद आपको एक अपॉर्चुनिटी देगा इन्वेस्ट करने के लिए। पहले मैं आता हूँ समीकरण पर आशीष। आज सबसे पहले bank nifty में वापस फोर्टी फोर नाइन हंड्रेड वो two hundred day moving average test होगा। ये चीज़ मैं लगातार एक I think पिछले छः सात दिन से कह रहा हूँ कि bank nifty में वो टूटेगा two hundred day moving average. वो एक जैसे नदी एक बांध को बार बार वो करती है, वो कोशिश करता है लेकिन वो टूटता है और वो टूटता है उसके बाद वो फ्लो बहुत तेज़ी से बहता है। और अगर फोर्टी फोर एट हंड्रेड के नीचे आप बंद हो गए, देखिए बंद बहुत ज़रूरी है, लास्ट के घंटे में कई बार रिकवरी आती है, हो सकता है आज भी आ जाए, आज bank nifty की वीकली एक्सपायरी भी है। फोर्टी फोर एट हंड्रेड के नीचे अगर आप बंद हो गए तो ध्यान रखिएगा bank nifty में दो हज़ार पॉइंट की डाउन साइड ओपन होगी। चार्ट उठा के देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप फोर्टी फोर एट हंड्रेड के नीचे बंद हो गए तो फोर्टी थ्री थाउजेंड तक की डाउन साइड, और इवन उसमें थोड़ा एक्सीड हो जाए तो फोर्टी टू एट हंड्रेड तक की डाउन साइड ओपन हो जाएगी bank nifty में। बिल्कुल पॉसिबल है ये। और nifty के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है twenty one four twenty nine. और ये क्या है, ये सीरीज़ का लो है। और ये आपने कब लगाया था याद है आपको? First day of the series. अभी छब्बीस जनवरी की छुट्टी थी, उससे पहले वाले दिन पच्चीस जनवरी को ये शायद लो लगा था इक्कीस चार सौ उनतीस का। हो सकता है एक बार के लिए इसको भी टेस्ट करे मार्केट, ये पॉसिबल है। लेकिन एक चीज़ मैं कहूँगा, ये सब तो खैर आपको पता है, ये सब तो स्क्रीन पे हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, हर डिप पर nifty ई टी एफ खरीदें। अगर आपने पिछली रैली मिस कर दी है, ये मार्केट आपको लास्ट मौका दे रहा है आशीष, वो जो हमारा two three four five six का फॉर्मूला मेरा अभी भी इंटैक्ट है, वो उससे पहले ये लास्ट मौका दे रहा है आपको बाय करने का। यहाँ आपको थोड़ी हिम्मत करनी होगी। सिप और डिप, वो फार्मूला अब काम आएगा। अपनी सिप ना तोड़ें बिल्कुल भी, और अपने हर डिप पर ऐड करें, इस चीज़ को याद रखें, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा अगली रैली का। ठीक है, हर दो सौ पॉइंट के डिप पर, और मैं कह रहा हूँ मैं खुद ये करने वाला हूँ, हर डिप पर nifty ई टी एफ खरीदें, मैं खुद करने वाला हूँ, इसमें कोई दिक्कत नहीं है मुझे। बड़ा सवाल है मेरा लेकिन मिड कैप और स्मॉल कैप में यहाँ पर क्या होने वाला है? क्यों? क्योंकि nifty और लार्ज कैप अंडर वैल्यूड है, लेकिन मिड कैप और स्मॉल कैप बहुत ओवर वैल्यूड है। और हो सकता है इस बार वो कोटक की रिपोर्ट सही निकले बाय the way, मतलब वो अभी तो उनको they must be having the last laugh, मतलब क्योंकि उनके रिपोर्ट के बाद उस दिन तो चली थी मार्केट पीएसयूज, लेकिन उसके बाद से देखिए पीएसयूज की क्या पिटाई हुई है, क्या ज़बरदस्त पिटाई हुई है, S J V N, railway stocks ऐसे।
करिश्मा, हाँ यस,
हालांकि कल रेलवे स्टॉक्स फिर चल गए थे, लेकिन ये जो रेलवे स्टॉक्स में, डिफेंस स्टॉक्स में जो हो, हो रहा है ना, ये आपको एक इंडिकेशन दे रहा है कि इस समय पीएसयू बास्केट में क्या हो सकता है। और कई मिड कैप और स्मॉल कैप, मुझे हैरानी नहीं होगी, ये साइकिल्स होती है मार्केट की, कई मिड कैप्स और स्मॉल कैप्स यहाँ से चालीस से साठ परसेंट गिर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप ब्लैंकेट सारे पीएसयूज बेच दें या आप ब्लैंकेट सारे मिड कैप और स्मॉल कैप बेच दें।
थोड़ी रिसर्च करें, बैठ के देखें कि कौन कौन से स्टॉक्स अच्छे चल रहे हैं, मतलब अच्छे नंबर्स ला रहे हैं कंपनियां और उसके बाद चल रही हैं, कौन कौन सी कंपनियां सिर्फ इसलिए चल रही हैं कि वो पी एस यू हैं या मिड कैप हैं या स्मॉल कैप हैं और सिर्फ पैसे के दम पे चल रही हैं। वो थोड़ा सा आपको रिसर्च करनी पड़ेगी। अच्छी क्वालिटी के मिड कैप में ऐड करें, खराब क्वालिटी के मिड कैप में लॉस मेकिंग कंपनी इनमें बाहर निकलने की कोशिश करें, क्योंकि ये जो आर्ग्यूमेंट है ना कि बस पैसा आ रहा है बहुत ज़्यादा और ये गिरने नहीं देगा मार्केट को, ये आर्ग्यूमेंट मार्केट में बियॉन्ड अ पॉइंट चलती नहीं है। जब सेंटिमेंट खराब होता है तो पैसे की ताकत ना धरी रह जाती है। तो इसके लिए थोड़ा सा संभल कर रहें। लेकिन एक चीज़ पर मैं बहुत क्लियर हूँ, अगर आप इंडियन मार्केट में लॉन्ग टर्म वेल्थ बनाना चाहते हैं तो ग्लोबल करेक्शन सबसे अच्छा मौका होता है बाइंग करने के लिए। तो इन्वेस्टर के तौर पर देखें तो बाय, ट्रेडर के तौर पर देखें तो सेल। बहुत क्लियर है मार्केट।
<clears throat> Okay, कुछ दिक्कतों के लिए तैयारी कर लीजिए। nifty बैंक के लिए चौवालीस आठ सौ के नीचे का क्लोज सरदर्द बढ़ाएगा, और चौवालीस आठ सौ दूर नहीं है। कल की क्लोज से डेढ़ परसेंट नीचे अगर बंद हो गया nifty बैंक तो मामला गड़बड़ा जाएगा। तो ये जरा सा वॉच आउट करिएगा। लेकिन शायद बढ़िया वर्ड्स ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट, एक गिरावट तो खैर आनी है, इसका कुछ करा नहीं जा सकता, पर नीचे के स्तरों पर एक्यूमुलेशन के ये बाजार शायद आखिरी बार मौका देगा फिर से आपको। सिप करिए, डिप्स में एक्यूमुलेट करिए, ड्यूली शायद इवेंचुअली रिवॉर्ड करने की तैयारी करें। खैर, अब आज के इंपॉर्टेंट सेशन की तैयारी। एक परसेंट गिफ्ट nifty दबाव में, दो सौ पॉइंट गैप डाउन के इंडिकेशंस। हमारे एशियन पीयर्स जो जो खुले हुए हैं, क्योंकि कई सारे चाइनीज न्यू ईयर अभी भी सेलिब्रेट कर रहे हैं, वो वीक लॉन्ग सेलिब्रेशंस चलते हैं, तो जो खुले हुए हैं वो आपकी स्क्रीन्स पे पेन में है। सब एक एक परसेंट हमारी ही तरह दबाव में आपको नजर आएंगे। और वजह है यू एस का हैंडओवर। पहले यू एस के मार्केट्स खुलने से पहले आए थे वहां के इन्फ्लेशन का प्रिंट जनवरी महीने का, दिक्कतों में वो प्रिंट है, उसकी डिटेलिंग अभी आएगी। कहने के लिए तो इन्फ्लेशन ठंडा पड़ा है, पर इंटरनल सब गड़बड़ा रहे हैं। और उसका इंपैक्ट था कि यू एस के तीनों बेंचमार्क्स कल सवा से पौने दो परसेंट दबाव में चले गए। हमने जो डाइजेस्ट किया था वो एक चौथाई से आधे परसेंट की फ्यूचर्स में कमजोरी थी, उससे कहीं ज्यादा प्रेशर बन गया है और यही मूड बिगाड़ रहा है। ऐसे में नीरज जी के पास पहले चला जाए और समझा जाए वो यू एस के इन्फ्लेशन की डिटेलिंग है क्या और अब बाजार क्या फैक्टर इन कर रहा है। जोश में थे, मार्च में दरें घटेंगी, अब समीकरण कैसे, वो सारी बातचीत। Good morning.
अब मार्च से जून पे पहुंच गए हैं, <laughs> ठीक से पहुंच गए। अभी जो संशय था वो खत्म, अब सीधे जून पे,
हाँ,
एक आध और ऐसे आंकड़े आ गए तो वो जून वाला सितंबर हो जाएगा।
तो दिसंबर पहुंच जाएगा।
<laughs>
तो जो नंबर है ना उसके अंदर भी
अच्छा, खतरे हैं वैसे रेड सी क्राइसिस के बीच में, ये समीकरण पता नहीं कितना बिगड़े।
नहीं खतरे तो हैं। रेड सी क्राइसिस बहुत बढ़ रहा है अंदर अंदर और वो प्रॉब्लम करेगा।
अंदर जाके देखोगे तो और ख़राब नंबर है ये। ऊपर से तो खाली ये दिख रहा है कि जितनी उम्मीद थी उससे कम घटा, थ्री पॉइंट वन पे आया, टू पॉइंट नाइन की एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन कोर हाँ तो ये मंदन मंद, बट एक्चुअली इन्फ्लेशन कोर वाला और बढ़ गया है।
और थ्री पॉइंट फोर से घट गया। ठीक है भाई,
वो कितना आ गया इसमें बढ़ के हो गया थ्री पॉइंट सेवन परसेंट से बढ़ के थ्री पॉइंट नाइन परसेंट हो गया है। तो कोर इन्फ्लेशन घटना चाहिए था तो वो तो बढ़ गया, रादर उल्टा बढ़ ही गया है वो। और आ, तीन महीने का जो सी पी आई है, कोर सी पी आई, वो चार परसेंट है, थ्री पॉइंट थ्री से बढ़ के चार परसेंट है। ये और बड़ी चिंता की बात। तो इन्फ्लेशन का नंबर अंदर जाके देखेंगे आप तो और प्रॉब्लमेटिक दिखेगा। अब सारी उम्मीदें टिक रही, जॉब रिपोर्ट कौन सी आ रही है, उसके अंदर वेज ग्रोथ कैसी दिख रही है, इन सब पे फैसला होगा। और जुलाई में क्या होगा क्या नहीं होगा, इस पर सारी उम्मीदें टिका दी हैं। दूसरा विलन इसमें क्रूड ऑयल है जो तिरासी पहुंच गया है। उसमें ओपेक की रिपोर्ट है कि चौबीस में रोबस्ट ग्रोथ, पच्चीस में रोबस्ट ग्रोथ। तो एक तरफ ग्रोथ हो रही है, साथ ही जनवरी से में उन्होंने अपने प्रॉमिस के मुताबिक साढ़े तीन लाख बैरल कट कट कर दिया प्रोडक्शन, और ये कंटिन्यू रहेगा पूरा। तो उसकी वजह से क्रूड में स्ट्रेंथ आती हुई दिख रही है। अब सारी उम्मीद यहाँ पर टिकती है कि रशिया की तरफ से सप्लाई बढ़ती रहे, जो प्रॉपर चैनल की बजाय सी में आ जाता है तेल, तो क्या वो बैलेंस आउट करेगा, कहना बड़ा मुश्किल है। तो एक ये ध्यान रखिएगा। तीसरी चीज़ एक और है जो जो सुनने में बड़ी पॉजिटिव लगेगी लेकिन एक्चुअली बहुत नेगेटिव। बैंक ऑफ अमेरिका का जो ग्लोबल फंड मैनेजर सर्वे आया है उसके हिसाब से इन्वेस्टर्स को बिल्कुल ऐसा नहीं लगता कि कोई रिसेशन है। अप्रैल में दो हज़ार बाईस में उन्होंने पहली बार ये उम्मीद की थी, वो उम्मीद पूरी तरीके से उन्होंने छोड़ दी है। और उन्होंने खूब सारा जो है कैश लेवल जो चार पॉइंट दो परसेंट हुआ करता था वो पॉइंट सिक्स परसेंट बचाया है। मतलब पूरा पैसा मार्केट में झोंक रखे हैं उन्होंने, और इतने बुलिश हैं वो कि उनका हाईएस्ट एक्सपोजर है अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद। तो अब ये नंबर देखने के बाद अगर वो भी डर जाएं और बेचना शुरू करेंगे तो जो अनुज कह रहे थे ना कि फिर बड़ी गिरावट आई, क्योंकि जो अभी तक का आंकड़ा है उसके हिसाब से तो सुपर बुलिश है और क्राउडेड ट्रेड उन्होंने मैग्निफिसेंट सेवन स्टॉक्स में ले रखा है। तो ये सारे चिंता के बादल आज प्ले आउट हो जाने चाहिए, लेकिन चूंकि सब कुछ मार्केट को हम लोगों ने बता दिया है तो देखते हैं कितनी जल्दी ये डिस्काउंटिंग मार्केट ले लेता है। लेकिन संकेत आज ग्लोबल वाले वीक है और काफ़ी वीक है।
काफी वीक संकेत। इन्फ्लेशन का सारा समीकरण जो आंकड़े आए उसने सारे समीकरण बिगाड़ दिए। अब फिर डेटा आ गया था, फिर भी तबर अब रख देता हूं पहले स्क्रीन पे। यू एस के फ्यूचर्स कहां थे कल साढ़े तीन बजे, कहां खड़े हुए आज सुबह आठ बजे। तो जो डाइजेस्ट किया था उससे ज्यादा कमजोरी। अच्छी बात यह है कि अब तक ये लग रहा है कल ही एक दिन की कमजोरी थी, आज यूएस के फ्यूचर एकदम थमे थमे से एकदम फ्लैट नोट पे ट्रेड कर रहे हैं। अगर ऐसे ही रहा तो ठीक है, चलिए एक दिन की गिरावट है, लेकिन वो देखेंगे आज शाम सेशन कैसा पैन आउट होता है। लेकिन इस समय की सारी करें ये जो डिफरेंशियल्स हैं, दबाव जो है तब और अब के बीच में ये डाइजेस्ट हो रहा है एशिया में और हमारे गिफ्ट nifty में। और ये दूसरी इशू ज्यादा बड़ा जो अपफ्रंट सारे डेटा पॉइंट डिस्कस हुए थे तब और अब देखिए, अब आप bond yields, dollar index, crude कहां खड़े हुए हैं और इन्फ्लेशन का इंपैक्ट है। बॉन्ड यील्ड्स चार पॉइंट तीन की ट्रेजेक्टरी, इसी हफ्ते की शुरुआत में बात हुई थी चार पॉइंट तीन, चार पॉइंट चार के जोन्स पे आया तो स्टिकी विकेट पे आ जाएंगे वापस, वो डर है धीरे धीरे बढ़ रहा है, आ गया। डॉलर इंडेक्स एक सौ पांच के करीब आके खड़ा हो गया है, सारे समीकरण बिगड़े हैं। तो ग्लोबल हैंडओवर आज खासा बिगड़ा हुआ। ऐसे में आप पहले ट्रेड सेटअप, हालांकि ट्रेड सेटअप कल तक की कहानी बयां कर रहा है और उसमें थोड़ा बहुत रिलीफ टाइप था भारतीय बाजारों में, कोई प्राइवेट बैंक को रिलायंस मदद कर रहे थे। सेटअप पता नहीं अब ओवरनाइट तस्वीर सब बदल गई, लेकिन फिर भी कैसा लग रहा है माहौल?
सेटअप का कोई, हाँ नहीं, ये सेटअप जो बाकी का बचा खुचा बेड़ा गर्क था वो सेटअप ने कर दिया, क्योंकि हाँ।
अरे
चारों इंस्ट्रूमेंट में बाइंग है। तो वैसे ही नॉर्मली जब भी ऐसा होता है तो मैं अगले दिन थोड़ा नर्वस वैसे ही होता हूँ। कल डी I S ने कैश में बाय किया two seventy four crore, F I I ने कैश में बाय किया थ्री सेवेंटी सिक्स करोड़। और बार्स आएंगे आपके स्क्रीन पर, ये ऑब्वियसली दिखाएंगे कि काफ़ी वॉलेटाइल है मामला। और एफ I S ने इंडेक्स फ्यूचर्स में बाय किया और स्टॉक फ्यूचर्स में बाय किया, तीन सौ छियालीस करोड़ इंडेक्स फ्यूचर्स में खरीद डाले और स्टॉक फ्यूचर्स में ढाई हज़ार करोड़ खरीद डाले। यही दिक्कत आएगी आज। और इंडेक्स फ्यूचर्स में भी दोनों में खरीदारी कर दी, nifty में भी खरीदारी कर दी, bank nifty में भी खरीदारी कर दी। तो मेरे लिए तो सेटअप यही नेगेटिव हो गया बेसिकली। अगर ये आज कुछ यूएस मार्केट वगैरह नहीं भी होते ना तो भी मैं आज नेगेटिव होता। एनीवे, लॉन्ग्स जुड़े हैं कल पाँच हज़ार सात सौ के करीब, पैंतीस परसेंट लॉन्ग्स पर आ गए हम, सिक्सटी फाइव परसेंट के करीब शॉर्ट्स है मामला। इंडिया विक्स पर नज़र रखें हैं आशीष, मैं सेटअप में अब एक चीज़ बता रहा हूँ आपको, बार बार ये चीज़ मैं कह रहा हूँ पिछले I think एक हफ्ते से हमने अब तक इंडिया विक्स को इग्नोर किया। ये कल का है, कल ठीक है मार्केट स्टेबल था, तो वैसे स्टेबल मतलब टुवर्ड्स the end, वरना बीच में तो बहुत वॉलेटिलिटी थी, लेकिन डेढ़ परसेंट नीचे, लेकिन तीन महीने का चार्ट लेकर आइए इंडिया विक्स का। अब ये देखिए इंडिया विक्स ये धीरे धीरे इंडिकेट कर रहा है राइजिंग मार्केट में इंडिया विक्स बढ़ रहा है, ये अच्छा साइन नहीं है। अट्ठारह क्रॉस अगर हुआ तो बहुत दिक्कत हो जाएगी इंडियन मार्केट में। अट्ठारह टॉप एंड है इंडिया विक्स का, वो नहीं क्रॉस होना चाहिए। और पुट कॉल रेशियो भी वही बना हुआ है ऑलमोस्ट पॉइंट नाइन एट के करीब। ये मुझे लग रहा है एक जाएगा एक बार के लिए point seven point seven two के आसपास जाएगा, आ, उसके बाद ही थोड़ा सा मामला सेटल होगा। अब बैन में ऐड हो गया नैल्को, जो आज नंबर्स पर रिएक्ट करेगा, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। और दूसरा हिंदुस्तान कॉपर बैन से बाहर आ गया, वो भी नंबर्स पर रिएक्ट करेगा, तो ये इंटरेस्टिंग होगा आज। ये पी एस यूज़ में क्लियरली, ये क्लियरली पी एस यूज़ में गेम चल रहा है वैसे फ्रैंकली, मतलब ये इससे ज़्यादा रिजल्ट वाले दिन स्टॉक बैन में या बैन से बाहर जा रहे हैं तो मतलब कुछ ना कुछ तो हो रहा है ना यहाँ पे। और इतने सारे स्टॉक्स ऑलरेडी बैन में है, मतलब लिस्ट मतलब आजकल तो देखना पड़ता है कोई भी स्टॉक की बैन में है या नहीं है। सोलह सत्रह स्टॉक हो गए बैन में। सेटअप खराब है, मतलब सेटअप क्योंकि थोड़ा ओवरबॉट है और मार्केट देखिए क्या होता है, अगर क्यूज खराब हो लेकिन मार्केट ओवरसोल्ड हो तो आप कहते हैं कि नहीं मार्केट ज़्यादा नहीं करेगा। क्यूज खराब हो, ओवरबॉट मार्केट हो तो दिक्कत हो जाती है। तो मार्केट थोड़ी सी ओवरबॉट है, इसके लिए मुझे लग रहा है कि आज थोड़ा सा मैं सेटअप को नेगेटिव लेके चलता हूँ बेसिकली।
अच्छा, कल कमाई का अड्डा कर रहा था सुबह, आपने तीन चीजें मेंशन करनी थी तो वॉच आउट करनी है। एक था वो बैंक्स, दूसरा था इंडिया विक्स और तीसरा था कोल इंडिया के रिजल्ट्स पे किस तरह का रिएक्शन। बाकी दो तो ठीक निकल गए, विक्स टिकी वैसे का वैसे ही रहा, सोलह के आसपास ओवर राउंड करता रहा।
हाँ
खैर ठीक है, अब आते हैं आज की स्ट्रैटेजी पर। आ, आ, nifty कल का तो खैर स्क्रीन पर ही है, गैप डाउन के इंडिकेशंस तगड़े हैं। आपने अपफ्रंट मेंशन कर दिया कि थोड़ा सा पेन बढ़ेगा, तो ऐसे में क्या लेवल्स वॉच आउट करूं, कहां टिकना जरूरी? अभी तक तो सब कह रहे थे इक्कीस पाँच सौ इक्कीस पाँच सौ वो सैक्रोसैंट है, वो जिस तरह का राइटर्स का जोन है, अभी तो दूर है वो स्तर, खैर फिर भी, लेकिन मूड कैसा?
काफ़ी ख़राब है मूड वैसे, लेकिन nifty में मैं एक चीज़ कहूँगा, आज अगर दो सौ पॉइंट nifty गिरे, पहली ट्रांच ई टी एफ की आज ले ले, पहली ट्रांच वो मतलब क्योंकि बॉटम तो आप कभी पकड़ नहीं पाएंगे, कोशिश भी नहीं करनी चाहिए, ठीक है।
ओके, हाँ
लेकिन अब आइए आप लेवल्स पर, इक्कीस पाँच सौ तिरालीस वो है कल का लो, और हम तैयारी कर रहे हैं गिफ्ट nifty के हिसाब से एक सौ अस्सी एक सौ नब्बे पॉइंट के गैप डाउन की, और हम यहाँ से दो सौ पॉइंट ऊपर हैं।
हाँ
कल एग्जैक्टली इक्कीस पाँच सौ तिरालीस के लो के बाद मार्केट ने एग्जैक्टली दो सौ पॉइंट की रैली दी, इक्कीस सात सौ तिरालीस से बंद हुए, तो आपको बहुत ब्यूटीफुल लेवल मिल गया इक्कीस पाँच सौ तिरालीस कल का लो, और बड़ा सपोर्ट है आपका इक्कीस चार सौ उनतीस जो कि है सीरीज का लो।
हाँ हम्म
अब इस चीज़ को समझ लीजिए, इस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है सबके लिए। इक्कीस चार सौ उनतीस से इक्कीस पाँच सौ तिरालीस जोन नहीं है शॉर्ट करने का, खुलेगा ही वहीं पे, तो फिर क्या शॉर्ट करेंगे आप? वहाँ पर शॉर्ट नहीं करना है आपको। शॉर्ट करने का भी तरीका होता है, और देखिए शॉर्टिंग में पैसा बहुत बनता है, लेकिन अगर आप तरीके से शॉर्ट करें तो।
हम्म
शॉर्ट करने का तरीका होता है जब भी रैली हो वो रैली फेल हो, जहां पर जहां पर वो रैली फेल हो, या तो फिर कल जैसे हमने एक बात की थी, एक बार के लिए तो मार्केट ने आपको शॉर्ट में कमा के दिया सौ पॉइंट, उसके बाद नीचे से रिकवरी आई। कल वैसे हमने वो दोनों चीज़ कही थी आपको कि शॉर्ट भी करिए और नीचे के लेवल से इंटरडे कवरिंग के लिए भी तैयार रही है। मेरे ख्याल आज मार्केट बहुत इंटरेस्टिंग होगा। आज पहले पंद्रह बीस मिनट तो मार्केट थोड़ा सा कोशिश करेगा कि इस लेवल को ब्रेक करे, इस लेवल को ब्रेक करे। अगर वो लेवल ब्रेक नहीं हुए बाई चांस इक्कीस पाँच सौ तिरालीस के और इक्कीस चार सौ उनतीस के, तो फिर आपको शॉर्ट नहीं करना है। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको वेट करना है रैली का, और जहां रैली फेल हो ना वहां शॉर्ट करें। पोजिशनली अगर इक्कीस चार सौ उनतीस ब्रेक हो गया तो फिर नेक्स्ट लेवल सीधा आएगा हंड्रेड डेमा का बीस हज़ार आठ सौ का। इक्कीस चार सौ उनतीस के नीचे अगर क्लोज हो गया nifty तो बीस आठ सौ का लेवल भी हम टेस्ट कर सकते हैं। लेकिन जो मैं कह रहा हूँ, हर दो सौ पॉइंट की डिप एक अपॉर्चुनिटी होगी ई टी एफ में ऐड करने का। पहली अपॉर्चुनिटी तो आपको आज ही मिल रही है nifty ई टी एफ में ऐड करने के लिए, उसके बाद दूसरी अपॉर्चुनिटी मिलेगी तब उसको रिविजिट करेंगे, लेकिन अभी तो एक अच्छा लेवल होगा ई टी एफ ऐड करने के लिए।
उसके बाद मार्केट में गैप डाउन के बाद रेजिस्टेंस कहाँ मिलेगी आपको? एक ही रेजिस्टेंस है आशीष, वो अगेन क्योंकि गैप डाउन है इसके लिए इक्कीस छः सौ नब्बे से इक्कीस सात सौ तेईस जो टेन और ट्वेंटी डेमा का जोन है, कल आप उसके ऊपर बंद भले ही हो गए लेकिन वो कन्विंसिंग क्लोज नहीं था, ठीक है ना।
हम्म
कल मैं था नहीं कमाई का अड्डा में, लेकिन मैं मार्केट देख रहा था, वही बहुत ज़्यादा कन्विक्शन नहीं थी। आप लास्ट के घंटे में भी काफ़ी वॉलेटिलिटी थी कल। तो क्या करें आप, अब मैं लेवल मतलब बता दिए हैं, ट्रेडिंग अप्रोच क्या होगी, जहां भी वो इंट्राडे रिकवरी फेल हो वहां पर शॉर्ट करें और दिन का हाई स्टॉप लॉस लगा दें। अब वो हाई जो भी हो, अब मुझे क्योंकि पता नहीं है वो हाई क्या होगा, इसके लिए मैं वो लेवल बता नहीं रहा हूँ, वो स्क्रीन पर देखने देख के आपको डिसाइड करना पड़ेगा, ठीक है। कई दिन होते हैं जिसमें हम स्पेसिफिक लेवल बेस्ड ट्रेडिंग करते हैं, कई दिन होते हैं जिसमें हमको मार्केट के टेक्सचर को देख के, स्क्रीन को देख के सेल लेना होता है। आज के दिन में अगर आप सोच के जाएंगे ना कि मैं इस लेवल पे खरीदूंगा, इस लेवल पे बेचूंगा, हंड्रेड परसेंट आप फेल होंगे, हंड्रेड परसेंट आप फेल होंगे। आज के दिन आपको सिर्फ स्क्रीन देखनी है और स्क्रीन के हिसाब से एक्ट करना है। जहां पे इंटरडे रिकवरी फेल हो वहां पे सेल कर दें, वो कहीं भी हो चाहे, ठीक है, और उसमें डे हाई का स्टॉप लॉस लगा दें। हाँ, लेकिन अगर आपको बाइंग करनी है तो सिर्फ एक तरीका है बाय करने का, स्टेबिलिटी आने दे। पहले तो कंफर्म होने दें कि मार्केट इस बॉटम को बचा रहा है, इक्कीस पाँच सौ तिरालीस के बॉटम को बचा रहा है। उसके बाद इक्कीस छः सौ के ऊपर मार्केट को टिकने दें, अगर वो टिक जाए तो बाय करें और स्टॉप लॉस लगा दें डे लो का इंट्राडे के लिए। ये एक अपॉर्चुनिटी होगी मेरे ख्याल से। तो दोनों तरफ की ट्रेड्स लेने के लिए तैयार रहें, लेकिन पोजिशनली मार्केट ख़राब है। एक चीज़ मैं कहूँगा, इस मार्केट में पोजिशनली लॉन्ग ना कैरी करें। अगर आप पोजिशनली लॉन्ग कैरी कर रहे थे अब तक तो मार्केट में पोजिशनली लॉन्ग ना कैरी करें, क्योंकि ये मार्केट जो है थोड़ा सा एक करेक्शन के फेज में आता हुआ दिखाई दे रहा है मेरे को।
ओके, ये है nifty का आज का अप्रोच। और जिस पॉकेट में अगर खुलने के गिफ्ट nifty बाकी इंडिकेशन दे रहा है तो वो शॉर्टिंग के जोन्स नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी के लेवल जो मेंशन हुए ब्यूटीफुली स्क्रीन्स पर है। और अगर वाकई इस तरह के दो सौ पॉइंट गिर रहे हैं तो हमारा वो जो डिप पे सिप करने का मन है उसका पहला ट्रांच तो आज जाना है। पैसा झोंकने की तैयारी करिएगा, हिम्मत रखिएगा इस बाजार में। nifty बैंक खैर वोलेटाइल, बहुत वोलेटाइल, एक दिन चलता है एक दिन गिरता है। कल रिलीफ थी, प्राइवेट बैंक थोड़ा सा कवरिंग के मूव्स एंजॉय कर रहे होंगे। एक वैसे दिन के दौरान एक समय H D F C bank पूरा फुस हो गया था, लगा था सब मामला गड़बड़ा रहा है, वो तो जाते जाते सब ठीक हुआ समीकरण। लेकिन क्या वॉच करें इसमें? इसमें ट्रेड तो हम वैसे भी नहीं कर रहे, लेकिन इसमें वॉच क्या करना है?
देखिए nifty बैंक में मैं एक चीज़ कहूँगा कि सबसे कम कमज़ोर कंपोनेंट है, और मैं अपना व्यू ना एक आध दिन की रैली से चेंज नहीं करता हूँ। ये मेरा व्यू कल भी था इंटरडे रैली के बावजूद कि हो सकता है कि इंटरडे, कल हमने एक व्यू लिया था कि इंटरडे रैली के लिए भी तैयार रहें और इंटरडे शॉर्ट कवरिंग को भी प्ले करें, प्योरली इंटरडे, लेकिन प्योरली इंटरडे और two hundred day moving average को आप बार बार टेस्ट कर रहे हैं और बार बार बाउंस कर रहे हैं, मेरे ख्याल से ये नहीं टिकेगा।
हाँ।
और उसका रीज़न पता है क्या है? क्योंकि एक दो तीन चीज़ें, एक तो देखो two hundred M A finally अगर टूटेगा तो बड़ी गिरावट आएगी, हम सब जानते हैं। उसका रीज़न क्या है, bank nifty के जो सबसे बड़े कंपोनेंट्स हैं Namely H D F C bank और आई सी आई सी आई बैंक, वो किसी न किसी तरीके के बेयर फेज में। H D F C bank तो है बेयर फेज में, उस पर तो वो बेयर मार्केट में, बड़ी बेयर मार्केट में वो तो। आई सी आई सी आई बैंक भी भले ही बेयर मार्केट में ना हो लेकिन बेरिश फेज में है, एक साल से स्टॉक चल नहीं रहा है, ये मतलब अपना fifty two week high cross ही नहीं कर पा रहा अच्छे से अच्छे नंबर के बावजूद। हालांकि उतना वीक नहीं है जितना H D F C bank है, H D F C bank खासा वीक है। तो इसके लिए मुझे लग रहा है कि bank nifty ये टेस्ट करेगा। पहला सपोर्ट यहाँ सीधा है forty four nine hundred, two hundred day moving average, और बड़ा सपोर्ट है यहाँ forty four sixty thirty three series का लो। अच्छा, इसमें एक चीज़ समझिए आप, nifty ने सीरीज लो लगाया था फर्स्ट डे पे, bank nifty ने सीरीज लो लगाया था midway through the series, और bank nifty में लग रहा है आज तैयारी कर रहा है एक बार अपना वापस fifty two week low test करने की। मुझे आज हैरानी नहीं होगी आज अगर bank nifty बारह सौ तेरह सौ पॉइंट गिर जाए तो इंट्राडे में पॉसिबल है, जिस तरीके का टेक्सचर है। आपको याद होगा थर्सडे को आठ सौ गिरा था, फ्राइडे को छः सौ चला था, फिर मंडे को बड़ी गिरावट आई थी, कल फिर छः सौ चल गया। ये इसमें bank nifty में यही टेक्सचर है। अब मुझे लग रहा है आज हज़ार से बारह सौ पॉइंट bank nifty पॉसिबल है गिर जाए, पॉसिबल है ये। और इसमें भी ट्रेड वही है, जहाँ भी इंट्राडे रैली फेल हो वहाँ पर बेचें, वो लेवल आपको देखना पड़ेगा कैसे, और एक स्टॉप लॉस लगाएं डे हाई का, या तो सौ सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाएं जहाँ पे भी आप ट्रेड ले रहे हैं। बीच बीच में आपको कल जैसे शॉर्ट कवरिंग के मौके मिलेंगे क्योंकि एक्सपायरी भी है, लेकिन वो प्योरली इंट्राडे हैं और प्योरली उनको ना ऑप्शंस में ट्रेड करिएगा। फ्यूचर्स में ट्रेड करने जाएंगे तो बहुत बुरा सीन होगा आपका। प्योरली ऑप्शंस में ट्रेड करिएगा उनको। लेकिन bank nifty काफ़ी ख़राब है।
काफ़ी खराब। और मैं तो क्लोजली चौवालीस आठ सौ के जोन्स को वॉच आउट करूंगा, उसके नीचे का क्लोज देखना है, हम उसको डिफेंड कर पा रहे हैं जोन को या नहीं, लेकिन लेवल्स वगैरह सब स्क्रीन्स पर है। ये हो गई आज का टफ सेशन है, उसके लिए ब्रेसअप करने की सारी तैयारी। जो समीकरण बिगड़े हैं उस पर यह है रणनीति आज की। CNBC Awaaz.